हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। बिना बीएड बिना सीटेट के आप शिक्षक बन सकते हैं। केवल post graduate आपका सब्जेक्ट में होना ज़रूरी है। सात स्कूलों से एक साथ vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये सातों स्कूल जो है डीपीएसजी सोसाइटी के अंतर्गत जो है आते हैं। अलग-अलग जगह की vacancy है। तो vacancy का जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियल वेबसाइट पर भी है और न्यूज़पेपर में भी पब्लिश किया गया है। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जो है हम सारी चीज़ें जानेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा। सैलरी काफ़ी अच्छी रहेगी, फिफ्टी थाउजेंड सैलरी जो है आपकी पर मंथ यहाँ रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं उन सातों स्कूलों के नाम, बाकी चीज़ें डिटेल में। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, Delhi public school Ghaziabad society, इसके अंतर्गत जो है सात स्कूल, एक मेरठ रोड पर है, एक वसुंधरा, एक डीपीएसजी इंटरनेशनल के नाम पर, एक देहरादून में, पालम विहार में, सुशांत लोक में और फरीदाबाद में। ठीक है, तो इसमें जो है vacancy है। यहाँ पर करियर सेक्शन में अप्लाई ऑनलाइन करने का ऑप्शन है और यहाँ पर आप, अ, राइट साइड में भी देख सकते हैं fresh university post graduate apply now, इस पर क्लिक करके भी जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। करियर सेक्शन में करंट ओपनिंग जो है ये देखिए, यही जो है, यही कटिंग जो है आपको न्यूज़पेपर में भी देखने को मिली होगी। इसमें post graduate टीचर की vacancy है, physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy, economics and business studies. ठीक है, ये सभी सब्जेक्ट हैं। एलिजिबिलिटी जो है मैंने आपको बता दिया कि आपका सब्जेक्ट में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की है, बाकी बीएड नहीं मांग रहे हैं, ना ही सीटेट मांग रहे हैं। ट्वेल्थ तक के ये स्कूल हैं, काफ़ी अच्छा जो है इसमें सैलरी रहेगी। एनुअल पैकेज जो है यहाँ लिख रहे हैं 6 लाख पर एनम। ठीक है, इससे अधिक भी जा सकती है। कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, बिना अनुभव के आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई now के लिए ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है। चूँकि ये जो है न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है तो वहाँ पर अप्लाई now इस तरीके से ऑफिशियल वेबसाइट का जो है लिंक दे दिया गया है। तो मैं आप लोगों को लिंक जो है शेयर कर दूंगी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप जो है डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट का जो होम पेज है Delhi public school Ghaziabad society, तो इस पर आ जाएंगे। ठीक है, अब जो है आपका जो सिलेक्शन होगा वो इनमें से किस में होगा, इनमें से किसी में भी हो सकता है, तो आपसे पूछेंगे ही। हालांकि यहाँ पर जो है अप्लाई करने के लिए, चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ, अप्लाई now पर क्लिक कर लेंगे, राइट साइड में जो दिया हुआ था।
यहाँ आप थोड़ा नीचे आएंगे, इसमें जो है फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास अनुभव है वो तो अप्लाई करेंगे ही, बाकी फ्रेशर के लिए काफ़ी अच्छा जो है चांस रहने वाला है, क्योंकि इतनी अच्छी सैलरी के साथ में आपका यहाँ पर जो सिलेक्शन हो सकता है। यहाँ पर कैटेगरी में सिलेक्ट, सिलेक्ट पर जो है टीचिंग पोजीशन या एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन, टीचिंग पोजीशन पर क्लिक कर लेना है। ओपन पोजीशन में यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है, जैसे कि यहाँ पर जो vacancy थी, जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है, जैसे कि केमिस्ट्री आपने चूज़ कर लिया, उसके बाद अप्लाई पर आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसमें आपसे जो भी कुछ पूछेंगे आपको बहुत ही जो है सावधानी से फिल करना होगा। कैटेगरी आ ही चुकी है, आप किस सब्जेक्ट के हैं ये आ गया है। फ्रेशर यहाँ पर जो है ऑप्शन है, अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर पर क्लिक करें, अगर आपको अनुभव है एक साल का, दो साल का, तो आप देख लें। ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पर प्रेफर्ड स्कूल, तीन स्कूल आपको सिलेक्ट करने होंगे जिसमें आप जाना चाहते हैं, तो उसको फर्स्ट पर रखेंगे, इनमें से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेकंड पे करना है आपको, फिर थर्ड पे। ठीक है, तो जिसमें आप जाना चाहते हैं उसे फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे। फोटोग्राफ एंड रिज्यूम जितना भी बताया गया है, कितना साइज़ कितना एमबी का होना चाहिए, तो वो आप उसी के अकॉर्डिंग करेंगे। उसके बाद जो है अपना रिज्यूम जो है यहाँ पीडीएफ जो है आप लोगों को अपलोड कर लेनी है। नेक्स्ट जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है आप इसमें फिल करेंगे, first name, date of birth, ये सारी चीज़ें। फिर जो है family particular, emergency contact, work experience यदि है, फ्रेशर हैं तो बिल्कुल भी इसको फिल करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैंने बताया कि जो रेड स्टार होता है उसे आपको भरना ज़रूरी रहेगा। लास्ट में जो है सबमिट का ऑप्शन है तो उसे आप जो है सबमिट कर देंगे। ठीक है, तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.